Hello and welcome back to my YouTube channel Nalanda Academy. आज के इस वीडियो में हम क्लास ट्वेल्थ Economics का chapter number two utility analysis study करने वाले हैं। ये न्यू syllabus है, ठीक है, Maharashtra board का। तो जो चैप्टर नंबर सेकंड है उसके पार्ट थ्री वीडियोस अपलोड किए हैं मैंने, जिसने भी नहीं देखे हैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। और जो पार्ट थ्री वीडियो है उसमें मैंने आपको टोटल और मार्जिनल यूटिलिटी का जो एक आपको पेज नंबर ट्वेल्व के ऊपर एक टेबल दिया है जिसमें ब्लैंक्स दिए हैं, वो मैंने आपको पूरा का पूरा फिल करके भी दिया है पार्ट थ्री वीडियो के अंदर, तो जिसने नहीं देखा है वो जाकर देख सकता है। आज के इस वीडियो में हम law of diminishing marginal utility study करने वाले हैं। तो जिसने भी लाइक नहीं करा वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे अपने फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। Law of diminishing marginal utility बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बोर्ड में ये क्वेश्चन बहुत बार आता है, law of diminishing marginal utility, इसलिए सबको अच्छे से स्टडी करना है। यहाँ पर फर्स्ट देखिए, फर्स्ट इंट्रोडक्शन हम स्टडी करने वाले हैं। तो मैंने जो टेक्स्ट बुक के जो पॉइंट्स हैं उनको इन शॉर्ट में यहाँ पर लिख दिया है, समराइज़ कर दिया है, जिससे आपको इजी हो याद करने के लिए, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट मतलब नोट्स होते हैं एक टाइप से। अगर ये नोट्स से आप पढ़ते हैं तो ये सिर्फ और सिर्फ रिवीजन के पर्पज़ से होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट देखिए क्या है इंट्रोडक्शन के पार्ट में, law of diminishing marginal utility. Diminishing का मतलब होता है डिक्लाइन होना, और मार्जिनल यूटिलिटी मैंने जैसे आपको बताया, मार्जिनल यूटिलिटी वो होती है addition made to the total, ठीक है। Additional benefit which a consumer derives, जो एडिशनल बेनिफिट एक कंज्यूमर डिराइव करता है। अब देखिए टेन प्लस टू, तो ये जो टू हम टोटल में ऐड करें, ये टोटल था टेन वाला, टेन टोटल है, और ये एडिशन हम उसमें प्लस कर रहे हैं, तो ये क्या है, टू हमारा मार्जिनल यूटिलिटी है, टू हमारी मार्जिनल यूटिलिटी है, ठीक है। अब हम इंट्रोडक्शन का पार्ट स्टडी करते हैं। फर्स्ट इंट्रोडक्शन में इन्होंने बताया है ये जो लॉ है ये फर्स्ट किसने प्रपोज किया था, गॉसन ने, ठीक है। ये रेड वाला जो गॉसन है वो करेक्ट है, प्रोफेसर गॉसन ने ये फर्स्ट प्रपोज किया था। उसके बाद डिटेल में जो है इसको डिस्कस किया है प्रोफेसर अल्फ्रेड मार्शल ने। प्रोफेसर अल्फ्रेड मार्शल ने अपने एक बुक पब्लिश की थी in the year 1890, principles of economics. ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद करना है, ठीक है। प्रोफेसर अल्फ्रेड मार्शल ने अपनी बुक पब्लिश करी थी principles of economics in the year 1890। ये बुक में इन्होंने डिस्कस किया था law of diminishing marginal utility, ठीक है। उसके बाद में आपको लिखना है लॉ यूनिवर्सल इन कैरेक्टर होता है, ठीक है। जो लॉ है हमारा वो यूनिवर्सल इन कैरेक्टर होता है।
लास्ट पॉइंट जो है वो बताना है आपको, ये बेस्ड होता है कंज्यूमर के बिहेवियर के ऊपर। कंज्यूमर का बिहेवियर जैसा, मतलब कंज्यूमर के बिहेवियर मतलब जैसे मार्जिनल यूटिलिटी, एक पर्सन, एक कंज्यूमर कंज्यूम कर रहा है, अ, और उसको सेटिस्फैक्शन मिल रहा है, तो ये एक कंज्यूमर का बिहेवियर ही है, ठीक है। Consumer behaviour that utility derives diminishes with the reduction in the intensity of want. जैसे जैसे इंटेंसिटी ऑफ वांट रिड्यूस होता है वैसे वैसे ही हमारा जो, अ, कंजप्शन है वो भी डिक्रीज हो जाता है, ठीक है, और यूटिलिटी जो होती है उसकी वो भी डिक्रीज हो जाती है। तो इंट्रोडक्शन के पॉइंट में ये चार पॉइंट आने ही चाहिए, ठीक है। अब नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं हम statement of the law. Statement of the law देखिए, स्टेटमेंट ऑफ द लॉ आपको सेम एज इट इज़ लिखना है, अकॉर्डिंग से लेके हैज तक, या आपको सेम एज इट इज़ जैसे टेक्स्ट बुक में दिया है वैसा ही लिखना है, क्योंकि एक स्टेटमेंट है, ठीक है। According to professor Alfred Marshall, other things remaining constant. Other things remaining constant मैंने पहले भी बताया, सेटेरिस पेरिबस बोलते हैं इसको। तो सेटेरिस पेरिबस मतलब other things remaining constant. Professor Alfred Marshall बोलते हैं कि पहले तो सभी चीज़ों को कांस्टेंट होना पड़ेगा, ठीक है। तो उसमें से कौन सी चीज़ें हैं वो मीन्स उसमें वो बात करते हैं इनकम की। इनकम इंक्रीज और डिक्रीज नहीं होनी चाहिए, टेस्ट बदलना नहीं चाहिए कंज्यूमर का, उसके प्रेफरेंसेस नहीं बदलने चाहिए कमोडिटी को लेकर, और उसकी चॉइस भी नहीं बदलनी चाहिए, ठीक है। ये सब चीज़ क्या होंगी, कांस्टेंट होंगी। इनकम कांस्टेंट होगा, टेस्ट भी कांस्टेंट होगा, प्रेफरेंस भी कांस्टेंट होगा। The additional benefit which a person derives from a given increase in his stock of a thing diminishes with every increase in the stock that he already has. ये एज इट इज स्टेटमेंट आपको लिखना है। अब ये जो एडिशनल बेनिफिट है, जब हम, अ, बहुत सारा स्टॉक इंक्रीज होता है तो उ-, उससे क्या होता है, हमें एडिशनल बेनिफिट मिलता है, ठीक है। और जैसे ही वो स्टॉक बढ़ता है, जब हम इनटेक करते हैं ज़्यादा कमोडिटी का स्टॉक जैसे ही बढ़ता है तो हमारी जो, अ, वो, मतलब अब ये जो diminishes with every increase in the stock that he already has, तो हमारा जो यूटिलिटी होती है मार्जिनल यूटिलिटी, वो भी डिक्रीज होना चालू हो जाती है।
तो अब यहाँ पर इन अदर वर्ड्स में भी इन्होंने बताया है marginal utility that any consumer derives from successive units of a particular commodity goes on diminishes as his or her total consumption of that commodity increases. ठीक है, यहाँ पर इन अदर वर्ड्स में बताया है कि जब मार्जिनल यूटिलिटी एक कंज्यूमर डिराइव करता है from successive unit, successive units वो होते हैं मतलब एक के बाद एक, पहले मैंने एक आम खाया, फिर दूसरा खाया, तीसरा खाया, ऐसे खाते खाते, तो मतलब सक्सेसिव मतलब उसके अंदर बिल्कुल भी गैप नहीं होना चाहिए, एक के बाद एक लगातार मैंने आम खाया। या फिर अगर आप एक ग्लास वाटर का एग्जांपल लेंगे तो मैंने एक ग्लास पानी पिया, मैंने दो ग्लास पानी पिया, मैंने तीन ग्लास पानी पिया, तो ये आपको बार-बार पीते ही रहना है। तो ये क्या होता है, ये सक्सेसिव यूनिट्स होते हैं। ठीक है, एक कंज्यूमर बार-बार एक चीज़ को कंज्यूम कर रहा है और उसमें बिल्कुल भी इंटरवल नहीं हो रहा है, मतलब ब्रेक नहीं लग रहा है, मतलब आप रुक नहीं रहे हैं, एक के बाद एक लगातार आप कंज्यूम कर रहे हैं। ठीक है, तो जो कंज्यूमर डिराइव करता है सक्सेसिव यूनिट से वो डिमिनिश होना चालू हो जाता है जैसा ही उसकी जो कमोडिटी है उसका जो कंजप्शन है वो बढ़ता है। जब हमारा कंजप्शन बढ़ जाता है तो जो मार्जिनल यूटिलिटी है और तो वो क्या हो जाती है, वो डिक्रीज हो जाती है। ठीक है, ये इन अदर वर्ड्स में बताया था। अब इन शॉर्ट में बता रहे हैं, इन शॉर्ट में देखिए क्या बता रहे हैं। In short the more of a thing you have the less you want to have more of it. मतलब जितनी ज़्यादा आपके पास एक पर्टिकुलर कमोडिटी या थिंग ले लो, अगर इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में आपके पास है तो आपको उसकी ज़रूरत कम होती है। You want to have more of it, less you want to have more of it, आपको नहीं मतलब कम चाहिए होती है वो चीज़। ठीक है, अगर आपके पास बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में एक ही पर्टिकुलर कमोडिटी है तो आपका मन नहीं करेगा कि मैं वापस से वो चीज़ लूँ। ठीक है, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपने बहुत सारे मैंगोज़ ले लिए हैं पर ठीक है, तो आप क्या करेंगे, आप वापस से और मैंगोज़ को नहीं खरीदेंगे, तो क्योंकि आपके पास तो पहले ही ऑलरेडी ही बहुत सारे हैं, तो आप क्या करेंगे, आप वो मैंगोज़ और परचेस नहीं करेंगे। The less you want to have more of it. अब यहाँ पे मोर ऑफ इट का यही मतलब था कि जैसे आपने बहुत सारे ग्लास ऑफ वाटर पी लिए, ठीक है, पाँच छः ग्लास पानी पी लिया, तो अब आप क्या करेंगे, अब आप कम पानी पिएंगे। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर हम अजम्पशन स्टडी करने वाले हैं, law of diminishing marginal utility. Assumptions हम क्यों पढ़ेंगे, किसी ने सोचा? अजम्पशंस हम इसलिए पढ़ेंगे क्योंकि जो लॉ होते हैं वो बहुत सारे अजम्पशंस के ऊपर डिपेंड करते हैं। अगर हमारे अजम्पशंस, हम्म, जो है वो नहीं होंगे तो लॉ एप्लीकेबल नहीं होगा, ठीक है। अजम्पशंस क्या होते हैं, मतलब हमें अज्यूम करके चलना पड़ता है कि ये सारी चीज़ें होंगी तो ही लॉ एप्लीकेबल होगा। अगर जो अजम्पशंस हैं, ये जो मैं वन बाय वन हम स्टडी करने वाले हैं, यहाँ पर एट टाइप के अजम्पशंस हैं, ठीक है। और अगर ये अजम्पशंस होंगे तो ही law of diminishing marginal utility जो है काम करेगा, एप्लीकेबल होगा, ठीक है। तो फर्स्ट जो है अजम्पशंस वो है rationality. Rationality, consumer assumed to be rational. Assume करना है हमें, मान के चलना है। अज्यूम ऐसा कर रहे हैं हम, हम ऐसा सोच रहे हैं कि कंज्यूमर जो होगा वो रैशनल होगा। कंज्यूमर मतलब आप जो कंज्यूम कर रहे हैं, ठीक है। एक पर्टिकुलर पर्सन अगर कंज्यूम कर रहा है, मतलब वो चीज़ खा रहा है, जैसे अगर मैं आम खा रही हूँ तो मैं कंज्यूमर हूँ, ठीक है। तो मुझे क्या समझा जाएगा, रैशनल कंज्यूमर समझा जाएगा कि मैं रैशनल हूँ। अब रैशनल का मतलब होता है एक पर्सन जो इमोशनली ड्रिवन ना हो या फिर उसको कोई भी जो वो खुद डिसीजन ले सके अपना, ठीक है, वो अपने डिसीजंस खुद ले सके कि मुझे क्या खाना है क्या नहीं खाना है, और उसके ऊपर किसी का भी दबाव, मतलब वो किसी से भी इन्फ्लुएंस ना हो, ठीक है। और rational consumer means intelligent consumer, वो किसी के भी इन्फ्लुएंस में ना आए और अपना जो कंजप्शन है उसको मैक्सिमाइज करने के लिए वो अपना हमेशा जो है सेटिस्फैक्शन को हमेशा मैक्सिमाइज करे और वो किसी के भी इन्फ्लुएंस में ना आए। तो ऐसा होता है एक रैशनल कंज्यूमर। वो हमने देखा कि अज्यूम करके चलना पड़ेगा कि हमें एक कंज्यूमर रैशनल है और वो, अ, अपना जो सेटिस्फैक्शन है उसको क्या कर रहा है, मैक्सिमाइज कर रहा है। नेक्स्ट जो अजम्पशन का पॉइंट है वो है कार्डिनल मेजरमेंट। कार्डिनल मेजरमेंट पहले जब हमने फीचर स्टडी करे थे तब मैंने आपको बताया था कि जो कार्डिनल मेजरमेंट है यूटिलिटी का वो हम नहीं कर सकते, लेकिन अजम्पशंस के अंदर एकदम रिवर्स सिचुएशन है। अजम्पशन के अंदर लॉ ऑफ डीएमयू के अजम्पशंस में जो है बता रहे हैं, उसमें बताया है कि आपको जो है यूटिलिटी को नंबर्स देने पड़ेंगे। अगर आपने एक ग्लास वाटर पिया या फिर एक आम खाया, ठीक है, तो आपको बताना पड़ेगा कि उसमें कितनी यूटिलिटी थी। तो आप उसको वन से लेकर टेन तक नंबर दे सकते हो। एग्जाम्पल मैं आपको बता रही हूँ, ऐसे आप कितने भी नंबर दे सकते हो कि आपको कितनी यूटिलिटी मिली। तो यहाँ पे वो अज्यूम कर रहे हैं कि कार्डिनल मेजरमेंट होना चाहिए यूटिलिटी का, हम उसको न्यूमेरिकली मेजर कर सकें, यूटिलिटी को हम न्यूमेरिकली मेजर कर सकें। तो इससे क्या होगा, हमें ईजी हो जाएगा कि हम कंपेयर कर सकते हैं यूनिट्स ऑफ कमोडिटी को। तो इसलिए ही ये जो कार्डिनल मेजरमेंट है ये अजम्पशन है इसके अंदर, ठीक है। न्यूमेरिकली मेजर्ड मतलब, न्यूमेरिकली मेजर्ड मतलब जो हमें नंबर्स के फॉर्म में देना पड़ेगा, ठीक है। अब नेक्स्ट वाला है होमोजिनिटी। होमोजिनिटी मीन्स जो एग्जैक्टली सेम होता है, ठीक है, exactly same in size, shape, colour etcetera. अब यहाँ पर उसको साइज़ में भी सेम होना पड़ेगा, शेप में भी सेम होना पड़ेगा और कलर भी उसका सेम ही रहना पड़ेगा जो भी कंज्यूमर कंज्यूम कर रहा है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर आप कोई भी फ्रूट भी ले सकते हो, जैसे अगर मैं मैंगो कंज्यूम कर रही हूँ तो मुझे सेम मैंगो ही कंज्यूम करना है और वो एक ही साइज़ का होना चाहिए, शेप भी उसका ठीक होना चाहिए और कलर भी, ठीक है। तो ये होमोजिनिटी मतलब एग्जैक्टली आइडेंटिकल होना चाहिए। एग्जैक्टली आइडेंटिकल तो मैंगो नहीं हो सकता है, एग्जैक्टली आइडेंटिकल आपका वाटर हो सकता है, ठीक है, एग्जैक्टली आइडेंटिकल बोला है तो, क्योंकि अब देखिए यहाँ पर एग्जैक्टली आइडेंटिकल में साइज़ आपको बताया है कि उसका साइज़ ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, उसका साइज़ ज़्यादा छोटा नहीं होना चाहिए, उसका टेस्ट भी सेम होना चाहिए। अगर एक पर्सन कंज्यूम कर रहा है मैंगो तो उसका टेस्ट सेम रहेगा अगर आप मैंगो कंज्यूम करेंगे, लेकिन आपको मैंगो ही कंज्यूम करना है, आपको ऑरेंज कंज्यूम नहीं करना है क्योंकि उसका जो टेस्ट है वो बदल जाएगा, तो वो आइडेंटिकल नहीं होगा, एग्जैक्टली सेम नहीं होगा। इसलिए बोला है कि आपको मैंगो को ही कंज्यूम करना है और अदरवाइज़ आप ग्लास ऑफ वाटर का भी एग्जांपल यहाँ पर ले सकते हो क्योंकि वो आइडेंटिकल सेम होता है, ठीक है। और उसका जो साइज़ है मतलब ग्लास का साइज़ हमें फिर सेम रखना पड़ेगा, ग्लास का साइज़ सेम होना चाहिए, ठीक है। तो ये होता है होमोजिनिटी। यहाँ पर नेक्स्ट अजम्पशन है fourth one, continuity. Continuity means quick, quick succession without break, मतलब जैसे अगर आप कंज्यूम कर रहे हैं ग्लास ऑफ वाटर तो आपको क्विक सक्सेसिव सक्सेशन में मतलब आपको बार-बार पीना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि अगर आपने एक ग्लास पानी पिया तो आप पंद्रह मिनट का ब्रेक ले सकते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं चलेगा, ठीक है। ये ये यहाँ पर हम अज्यूम नहीं कर रहे। आपको क्या करना है, एक के बाद एक ग्लास जो है पानी का पीते रहना है। या अगर हम मैंगो का एग्जांपल लेंगे तो आपको ब्रेक नहीं मिलेगा। आपने बोला मैंने दो आम खाए, रुको पाँच मिनट रुको, फिर मैं तीसरा आम खाता हूँ, ऐसा नहीं होता है। आपको वो खाते ही रहना है, ठीक है। यहाँ पे आपको इंटरवल नहीं मिलेगा। अगर इंटरवल मिलेगा तो जो मार्जिनल यूटिलिटी है वो एप्लीकेबल नहीं होगी। मतलब जो हमारा लॉ था, law of diminishing marginal utility, वो एप्लीकेबल नहीं होगा। इसलिए क्या ज़रूरी है, कंटिन्यूटी ज़रूरी है। वहाँ पर ब्रेक बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए आपके कंजप्शन के अंदर। नेक्स्ट है रीजनेबिलिटी, रीजनेबल इन साइज़, ठीक है। रीजनेबल इन साइज़ मतलब वो ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, ज़्यादा छोटा नहीं होना चाहिए। अगर मैं आइसक्रीम खा रही हूँ ना तो वो जंबो साइज़ की आइसक्रीम नहीं खानी चाहिए, और अगर मतलब आइसक्रीम बहुत स्मॉल साइज़ में भी नहीं होना चाहिए, वो स्टैंडर्ड मीडियम साइज़ जो हम बोलते हैं ना वो हमें कंज्यूम करना चाहिए। जो कंजप्शन है वो मीडियम साइज़ का होना चाहिए, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा छोटा नहीं होना चाहिए, ठीक है। Not too big not too small, वो एक स्टैंडर्ड साइज़ का जो आइसक्रीम होता है वो हमें खाना चाहिए। वो स्टैंडर्ड साइज़ का ग्लास हमें वाटर का पीना चाहिए, ठीक है। जो ग्लास का एग्जाम्पल था, जो साइज़ मैंने आपको बताया था वो स्टैंडर्ड मीडियम साइज़ का ग्लास होना चाहिए, ठीक है। जंबो मत ले लेना, जंबो ग्लास नहीं चलेगा। नेक्स्ट वाला अजम्पशन है कॉन्स्टेंसी का, ठीक है। Income, taste, preference, choice, like, ये सारी की सारी चीज़ें कांस्टेंट होंगी। इनकम बदलनी नहीं चाहिए, मतलब इनकम के अंदर इंक्रीज़ नहीं होना चाहिए, इनकम के अंदर डिक्रीज़ नहीं होना चाहिए, टेस्ट बदलना नहीं चाहिए। टेस्ट बदला तो हमारा लॉ ऑफ डी एम यू काम नहीं करेगा। प्रेफरेंस भी हमारा सेम होना चाहिए। नेक्स्ट वाली लाइन जो मैंने लिखी है, marginal utility of money is also assume to be constant. ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि मतलब मार्जिनल यूटिलिटी जो मनी की है उसको अज्यूम करके चलना है कि वो कांस्टेंट रहेगी, ठीक है। ये जो सेवेंथ वन अजम्पशन है वो है डिविजिबिलिटी, मतलब वो डिविजिबल इन नेचर होना चाहिए। जो कमोडिटी हम कंज्यूम कर रहे हैं उसको हमें डिवाइड करने आना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर कमोडिटी फ़ैन मत ले लेना, अगर क्योंकि फ़ैन की जो हवा है वो हम डिविजिबल नहीं कर सकते हैं। जैसे इलेक्ट्रिसिटी भी डिविजिबल नहीं है इन नेचर में, लेकिन जो हम मैंगो खाएंगे या आइसक्रीम खाएंगे या ग्लास ऑफ वाटर, वाटर को भी हम डिवाइड कर सकते हैं, एक ग्लास से दूसरे ग्लास में हम उसको अलग-अलग कर सकते हैं, ठीक है। तो वो डिविजिबल इन नेचर होता है। लेकिन जो हम इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन की बात करेंगे और फ़ैन की जो हवा होती है वो सभी के लिए, मतलब बहुत सारी मल्टीपर्पज़ है ना, हमने पढ़ा था इलेक्ट्रिसिटी, फ़ैन की हवा, तो ये जो है वो डिविजिबल नहीं है, लेकिन मैंगो और ऐसे अदर कमोडिटीज़ जो हैं वो डिविजिबल इन नेचर होती है। तो ये अजम्पशन का सेवेंथ अजम्पशन है, सेवेंथ पॉइंट है, ठीक है। और एट्थ पॉइंट है single want, satisfy a single want of a consumer, ठीक है। Single want of a consumer ये सेटिस्फाई करता है। नेक्स्ट हम यहाँ पर क्या स्टडी करेंगे, हम शेड्यूल स्टडी करेंगे। शेड्यूल जो है मार्जिनल यूटिलिटी का है। लॉ ऑफ डीएमयू के अंदर आपको शेड्यूल बनाना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। यहाँ पर आपको वन से लेकर सेवन तक यूनिट्स लिखनी है और मार्जिनल यूटिलिटी यहाँ पर लिखनी है। तो मैंने आपको इजी एग्जाम इजी वे में बताया था कि आपको क्या करना है, फर्स्ट यूनिट पे टेन लिखना है और सिक्स्थ यूनिट पे आपको क्या लिखना है, ज़ीरो लिखना है। ये हमेशा याद रखें कि सिक्स्थ वाला यूनिट जो था वो ज़ीरो था, ठीक है। और उसके बाद में ज़ीरो के ऊपर से आपको टू का टेबल लिख देना है ऐसे, ठीक है। Two four six eight ten, two four six eight ten, ठीक है। और यहाँ पर माइनस टू, ये आपका बन गया शेड्यूल, ठीक है। शेड्यूल का यहाँ पर छोटा सा दो लाइन का एक्सप्लेनेशन है, वो भी लिखना ज़रूरी है। Marginal utility keeps on diminishing with increase in consumption. Marginal utility diminish होती रहती है जैसा ही हमारा जो कंजप्शन है वो इंक्रीज होता है, तो मार्जिनल यूटिलिटी क्या होती है, डिमिनिश होने लगती है, डिक्लाइन होने लगती है। Marginal utility becomes zero and then negative. पहले क्या होता है, पहले वो ज़ीरो होती है और फिर वो माइनस टू के ऊपर आती है, माइनस टू मीन्स नेगेटिव हो जाती है। तो ये दोनों पॉइंट लिखना भी ज़रूरी है। नेक्स्ट उसके बाद में यहाँ पर मैंने आपको डायग्राम ड्रॉ करके बताया है। डायग्राम भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो ऊपर हमने शेड्यूल देखा उसको ही सिर्फ आपको यहाँ पर स्केल और पेंसिल लेकर प्लॉट कर देना है, ठीक है। तो जो एक्स एक्सिस है उसके ऊपर हम लिखेंगे यूनिट्स ऑफ कमोडिटी और जो वाई एक्सिस है उसके ऊपर लिखेंगे हम मार्जिनल यूटिलिटी, ठीक है, मार्जिनल यूटिलिटी। और उसके बाद हम फर्स्ट यूनिट पर जो टेन था उसको मार्क करेंगे, सेकेंड यूनिट पर एट था और थर्ड यूनिट पर सिक्स। ऐसे करते करते हमें जो है पूरा ये जो लाइंस है वो ड्रॉ करनी है। जो हमने पॉइंट लिखे, ये जो पॉइंट बनाए हैं उनको ड्रॉ कर दे, लाइन को ज्वाइन कर देना है, ठीक है। वो पॉइंट्स जो है हमें उनको सिंपली सीधे सीधे एक लाइन बना देनी है, ठीक है। वो पॉइंट्स को जॉइंट कर देना है। और जो लास्ट में ये जो शेडेड वाला पोर्शन है सेवेंथ यूनिट का, यहाँ पर डिसयूटिलिटी हो रही है, ठीक है। डिसयूटिलिटी इसलिए हो रही है क्योंकि जो कंजप्शन है उसका जो जो पर्सन का कंज्यूमर का जो सेटिस्फैक्शन है वो डिससेटिस्फैक्शन में बदल चुका है, इसलिए यहाँ पर डिसयूटिलिटी लिखा है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर आप डायग्राम में, डायग्राम बनाते हैं तो यहाँ पर डिसयूटिलिटी लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आपको क्या लिखना है, यहाँ पर आपको लिखना है डिसयूटिलिटी। ये आपका बन गया डायग्राम। उसके बाद में डायग्राम के बाद में आपको यहाँ पर एक्सप्लेनेशन देना है डायग्राम का। अगर एक्सप्लेनेशन देंगे तो ही अच्छे मार्क्स मिलेंगे, तो आपको एक्सप्लेनेशन देना है। टेक्स्ट बुक के अंदर बहुत ही पैराग्राफ फॉर्मेट में दिया है, लेकिन मैंने आपको यहाँ पर पॉइंट के फॉर्मेट में दिया है। पॉइंट क्या होते हैं, आपको रिमेंबर करने के लिए बहुत ज़्यादा इजी हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको छः पॉइंट दिए हैं। एक्सप्लेनेशन ऑफ द डायग्राम कितने पॉइंट में आपको कवर करना है, ओनली सिक्स पॉइंट्स आपको रिमेंबर करने हैं और आपको एज इट इज़ लिखने हैं एग्जाम में। फर्स्ट पॉइंट में लिखना है, फर्स्ट पॉइंट एकदम सिंपल है, आपको क्या लिखना है, in the above diagram units of commodity X are measured on X axis and marginal utility is measured on Y axis. सिर्फ और सिर्फ यही लिखना है कि यूनिट्स ऑफ कमोडिटी हमने एक्स एक्सिस के ऊपर जो है मेजर किया है और मार्जिनल यूटिलिटी को हमने वाई एक्सिस के ऊपर मेजर किया है, और अंडरलाइन करना मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट जो सेकंड वन पॉइंट है वो है as per the schedule various points are plotted. जो शेड्यूल था उसके हिसाब से हमने बहुत सारे पॉइंट्स को प्लॉट किया था और जो लोकस ऑफ पॉइंट है उसको हमने क्या किया, ज्वाइन किया, तो हमें क्या मिला, एम यू का कर्व मिल गया, ठीक है। तो ये हमारा सेकंड पॉइंट था। थर्ड पॉइंट देखिए क्या है, M U curve of M U curve slopes downward from left to right. अब ये वाला जो पॉइंट है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट लाइन है, ये किधर भी आ सकती है, आपका पूरे के पूरे पेपर में कोई भी क्वेश्चन में पूछ सकते हैं, एग्री डिसएग्री के लिए भी पूछ सकते हैं, वन मार्क के क्वेश्चन के लिए भी पूछ सकते हैं, ठीक है। एक्सप्लेन द कंसेप्ट में भी आ सकता है। M U curve slopes downward from left to right, ये इंपॉर्टेंट लाइन है, सबको याद रखनी है। एम यू का कर्व कैसा होता है, देखो एम यू का कर्व कैसा होता है, ऐसे डाउनवर्ड होता है और ये लेफ्ट है और ये राइट है, ठीक है। तो ये जो लाइन है M U curve slopes from left to right, ये इंपॉर्टेंट है। M U curve goes on diminishing decline with every successive increase in the consumption of a commodity. अब यहाँ पे फोर्थ पॉइंट में बताना है कि जो एम यू का कर्व है वो डिमिनिश मतलब डिक्लाइन हो रहा है जैसे ही हम सक्सेसिव यूनिट्स को इंक्रीज कर रहे हैं, एवरी सक्सेसिव यूनिट्स के साथ, सक्सेसिव यूनिट्स के साथ क्या हो रहा है, हमारा जो मार्जिनल, अ, यूटिलिटी है वो डिक्लाइन हो रहा है।
फिफ्थ पॉइंट में बताया है when M U becomes zero, M U curve intercepts X axis. जब एम यू ज़ीरो है तो वो क्या करता है, एक्स एक्सिस को क्या करता है, इंटरसेप्ट करता है। ये देखो, ये वाला एक्स एक्सिस है और ये एम यू का कर्व है, ठीक है, ये एम यू का कर्व है और ये डाउनवर्ड जा रहा है। तो ये यहाँ पर जब ज़ीरो होती है तो ये एक्स एक्सिस को क्या करता है, कट करता है। ये भी लिखना है आपको एक्सप्लेनेशन ऑफ द डायग्राम के फिफ्थ पॉइंट में। सिक्स्थ पॉइंट जो लास्ट पॉइंट है उसमें लिखना है further consumption leads to disutility. आगे और अगर हमने कंजप्शन किया तो वो किस में बदल जाएगा, वो डिसयूटिलिटी में बदल जाएगा। डिसयूटिलिटी मीन्स डिससेटिस्फैक्शन। जो पर्सन को कंज्यूम करने से सेटिस्फैक्शन मिल रहा था अब वो डिससेटिस्फैक्शन में बदल जाएगा, ठीक है। तो जो शेडेड पार्ट है वो क्या बता रहा है, शेडेड पार्ट बता रहा है डिसयूटिलिटी। बस इतना सा ही करना है आपको, सिक्स पॉइंट्स के अंदर एक्सप्लेन कर देना है डायग्राम को। सो, यहाँ पे हमारा law of diminishing diminishing marginal utility assumption के साथ में हमने डायग्राम और शेड्यूल भी देखा। अब नेक्स्ट वाले वीडियो में हम एक्सेप्शंस और क्रिटिसिज्म और आगे के बहुत सारे पॉइंट्स को कवर करने वाले हैं। So thank you for watching this video.